यह चैनल किसी जाती धर्म समूह से आधारित नहीं है। यह यूट्यूब चैनल JBL हरीश पटेल सिर्फ मनोरंजन के लिए बनाया गया है। कृपया इसे दिल पर ना ले। धन्यवाद। यह चैनल JBL हरीश पटेल सिर्फ मनोरंजन के लिए बनाया गया हरीश पटेल आइज रिलाक्स रिलाक्स आइम फिरोज सूरिया वह वेरी स्टाइलिश मैंने तो सोचा था कि इंडिया का डॉन शो लेके गबर सिंग की तरह गुड्राते हुए आएगा पर तू तो खरगोश की तरह मासूम है मगर मैं कभी किसी से मिलने से पहले राय कायम नहीं करता क्योंकि कभूतर अचानक गिद्धवन सकता है और खरगोश शेर्वन के ताहड़ भी संका है है ना? यह परस्टाहिं है चला बैठ के बात करते है यह गुंड़ाबए इस एरने यह गाड़ी लॉक्र करेका भाबा मै बात गयातो क्या गुंड़ाबने गारे-थू क्यौ गुंड़ाबने गारे-थू हरीश पटेल सुर्या मैं जैसा हूँ वैसा ही देता हूँ अंदर बाहर एक जैसा तू मेरे बुलाने पर नहीं आया पर मुझे गुस्सा नहीं आया देखो, मैं खुद जाया मुझे तुझ से मिलना जो था बोलता जा तू मुझे टकर का आदमे लगा मैं चाहता तो तुझे चुटकी ने खत्म कर देता सुर्या तरी कुंडली मेरे पास है बोलू क्या तेरे बाप एक पुलिस वाला था बहुती सीधा, साधा, शरीफ इंसान अपने फर्स की और जिम्मेदार मेरे जैसे एक को उसने एरिस्ट किया पर वो बेल पर छूट गया उसने तेरे माबाप का कतल कर दिया और तुझे अनात बना दिया अनात बनके तो सडकों पर खूम रहा था तब एक और अनात ने तुझे भाई गह कर बलाया और तब से आज तक वो तेरे हर काम में तेरे साथ है तेरा मूँ बोला भाई जादव वो तुझे जान से भी प्यारा है समाज में हर वक्त हर दिन तेरे साथ अन्या आए हुआ जल्म हुआ पर तु टिका रहा हिम्मत नहीं हारी तुने ग्रूप बनाया कमजोरों को लेकर फाइनली तुने अपने माबाप के कातिल यादव को ढूंड निकाला और पब्लिक के सामने उसे माल डाला उस वक्त लोग यादव के नाम से डरते थे लोगों ने तुझे मस्या माल लिया जनता का पावर तेरे साथ होने से पुलिस भी तुछ से डर्ने लग गई और तू यहां का डॉन ने अपनाया यह गुंड बई यह गुंड बई यह गुंड बई यह गाड़ी लोक्त करे का बबाबा अज़ा ने छोटने का मैं बाग गया तो क्या गुंड बने गा रे तू और इसी बीच तू एक लड़की से महबबत करने लगा गुड गुड आइ लाइक इट यह है तरा बाई डटा फिरोज तू क्या यह समझता है के एंदुस्तानी कोई खोश खाबर नहीं रखते तेरा असली नाम फारुख है तू एक जमाने में कराशी के लुंडा वाजार में चिंदी चोरी किया करता था रुपए के लालश में अपनी बेहन को थंदे पे उतार दिया और जब वापे से बाहर होगी तो उसका खून करके जिन चला गया बाहर आने के बाद नाम बदल कर फिरोज बन जुनेट गैंग को जॉइन किया लाशों को सीड़िया बना कर उपर चड़ता गया तुझे ताकत हासिल करने के इतनी लालश हो गई कि एक दिन जुनेट को मार कर तू डॉन बदल गया आज तक जिस किसी नहीं तेरा साथ दिया है तुने उसी के साथ खत्दार ही की लेकिन तुम मरने से बहुत डरता है इसलिए तुने सौ लोग और चालिस बॉड़ी गाइज पार रखे है अभी जो तेरा खास आपनी है उसका नाम है तुरानी इसके पहले तेरा एक और वफदार साथी हुआ करता था सिराज फिरोज, तु अपने फोन नमबर्स बहुत बदलता रहता है तेरा रिसेंट एर्टिल नमबर है 9890211111 है फिरोज, कराची से तु गल्फ गया, इंग्लेंड गया, न्यू यॉक गया, बैंककॉक, टोक्यो गया रिसेंटली तुने कैनादा में अपनी धाद जमा ली वहां के डॉन को खत्म करके अब तेरी नजर मेरे भारत देश पर है फिरोज, तेरी दो गल्फ्रेंड्स होने के बावजूद भी तुने और दीन को मेंटेंग कर रखा है उनका नाम सोनिया बीना पुरिती इतना ही नहीं कैनदा के डॉन को मार कर उसकी बीवी को भी अपनी रखेल बना लिया शाबवाश, पक्का दोगला है दू मार क्या गुंड़ा बने गा रहे तू तू दे मेरा डोल बजा दिया किसी भी मुल्क की पॉलीस की पास मेरे बारे में इंफरमिशन नहीं हो की तुर्डानी, मैं तो इसकी पोल खोल रहा था इसने मेरी किताब खोल दी मेरी चिंदी चोरी से लेकर मेरी गल्फेंट तक I like it, good, good शॉट हो गया क्या हिंदुस्तानी उतने बेवकूफ नहीं जितना तू समझता है ट्रेंड बदल गया है करेक्ट सूरिया, you're right ट्रेंड बदल गया है और मैं ये भी जानता हूँ कि सूरिया बात नहीं करता आग उगलता है दुनिया के कई मुल्कों को मैंने अपने पावर से मुठी में कर लिया है लेकिन इंडिया में हकोमत चलाने के लिए मुझे एक गुलाम की जरुवत है उसके लिए तुम करेक्ट हो संभाल ले मेरे फेंके हो इने वालों को या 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 ये सोने के टुकुडों से कम नहीं है सुझा तुम एरा गुलाम बन जा एश भी करेगा कैश भी कमाएगा इस देश के लोग तुससे और भी डरेंगे तुझे अपना खुदा मानेंगे दोनों मिलके इंडिया को बेच डलते है इस बारे में क्या ख्याल है तेरा कुछ बोल पता नहीं पाकस्तान की पाकसार जमीन पर तेरे जैसे नापाक कैसे पैदा हो गया शुकर करके तो महमान है इसलिए बच गया ने तो लाद खुंसों की मशीन में डाल कर पीस पीस कर तेरा कीमा बना देता चला जब मेरे हिंदुस्तान से तफा हो तेरी जबान बहुत चलती है सूरिया हाथ ज़्यादा चलता है पेरी पावर को मत भोल तो मुझे याद रखने की जरूरत नहीं मुझे से हाथ उखला ले पदार से दोस्ती नहीं करता मारा जाएगा अपनी सो इतना गुरूर ठीक नहीं सर पर कफन बांदरे वाले बहुत से नहीं डरते अपनी कलिनां से ओके ओके कूल बॉइस बूँ चलता हो सूरिया गेट लास्ट हरीश पतेल